Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज हम गेंदे के बारे में थोड़ी सी बात करेंगे कि जब हम नर्सरी से पौधा लाते हैं तो या तो छोटा कलियों वाला लाते हैं या फिर बड़े फूलों वाला लाते हैं। तो कई बार क्या होता है फ्रेंड्स कि पौधा जो हम घर लाते हैं, घर लाते ही रिपोर्ट करने के बाद मरने लग जाता है। तो अगर रिपोर्ट करते टाइम कुछ बातें हम ध्यान रखें तो पौधा आपका नहीं मरेगा। और गेंदे का पौधा लगाना फ्रेंड्स जितना लगाना आसान होता है उतना ही इसे सर्वाइव करना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि इसमें जो है बहुत सारी बीमारियाँ लग जाती हैं। तो सबसे पहले जब भी आप पौधा लाएँ तो देख कर लाएँ कि कहीं उसमें कोई बीमारी ना लगी हो, उसकी पत्तियाँ जली जली ना हो, पत्तियाँ कर्ल ना हो रही हों, नई कलियाँ सूख ना रही हो। गेंदे का जो प्लांट होता है वो जो है दो टाइप का आपको नर्सरी पर देखने के लिए मिल जाएगा, एक जिसमें बड़े फूल होते हैं और एक जिसमें छोटे फूल होते हैं। तो जो बड़े फूलों वाला प्लांट होता है, जब वो सारा एक साथ फ्लावरिंग करता है तो सीज़न में केवल वो दो ही बार फ्लावरिंग करता है। और जो छोटे फूलों वाला प्लांट होता है वो सीज़न में केवल जब एक साथ फ्लावरिंग करता है तो सीज़न में केवल चार बार फ्लावरिंग करता है। तो जब भी आप नर्सरी पर जाएं तो आप जो है उनसे पूछ लीजिए कि इसकी फ्लावरिंग पहली बार है या दूसरी बार। अब हम मिट्टी की बात करते हैं तो जब हम पौधे को घर लाकर रिपोर्ट करते हैं तो मिट्टी का जो है बहुत बड़ा रोल रहता है पौधों की ग्रोथ में। तो मिट्टी जो है सब, सभी प्लांट की, जैसे मैं बना, बताती हूँ आपको हमेशा, वेल ड्रेन ही बनाए। मिट्टी में जो है आप खाद की क्वांटिटी जो है वो अच्छी मिलाए, क्योंकि खाद जो है आपके सभी सीजनल प्लांट के लिए अच्छी रहती है। अभी जो सीजनल प्लांट है फ्रेंड्स, उनको खाद जो है बहुत अच्छी चाहिए रहती है, क्योंकि चार पाँच महीने की उनकी लाइफ होती है। तो देखिए मेरी मिट्टी जो है कितनी सॉफ्ट है, इसमें तो अभी मेरी गुड़िया ने पानी दे दिया है, बाकी मिट्टी देखिए आप, बहुत ही सॉफ्ट मिट्टी है मेरी। और गेंदे की मिट्टी फ्रेंड्स ऐसी रहे जो कि वेल ड्रेन के साथ साथ मॉइस्चर भी होल्ड करके रखती हो। तो मिट्टी आप इसकी वेल ड्रेन और अच्छी मॉइस्चर होल्ड करने वाली बनाइए। अब फ्रेंड्स इसकी जो है प्रोपोगेशन की बात बता देती हूँ। तो ये प्लांट जो है कटिंग से या सीड से बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। तो मैंने भी इसकी एक कटिंग ही लगाई थी। कटिंग क्या लगाई थी फ्रेंड्स, गिलहरी ने इसको तोड़ दिया था। ये देखिए आप नीचे देख रहे हैं, तो ये जो है मेरा ये देसी marigold है और इसको जो है गिलहरी ने तोड़ दिया था। तो अब ये देखिए इसका ये फ्लावर मैंने हटाया भी नहीं था, ये अभी सूख ही गया है इस पर। तो ये जो आप देख रहे हैं ये हरे पत्ते, ये इसमें नई नई ग्रोथ है और ये इसमें नई कली निकली है, पर इसको भी मैं अभी पिंच कर दूंगी क्योंकि मुझे इसे अभी बढ़ाना है। तो कटिंग से बहुत आसानी से चल जाता है ये, और सीड से भी बहुत आसानी से चल जाता है। इसका फूल जब सूख जाता है प्लांट पर ही लगे लगे फ्रेंड्स, ये बात आपने ध्यान रखनी है, प्लांट पर ही लगा रहना चाहिए वो फूल। और जब वो सूख जाता है तो उसमें से आप सीड निकाल लीजिए और उसको आप डालेंगे तो वो प्लांट जो है आपका ग्रो हो जाएगा। या ऐसे आप नेक्स्ट सीज़न के लिए भी इसके सीड को जो है कलेक्ट करके रख सकते हैं।
तो ये प्लांट जो है बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। उसके बाद फ्रेंड्स इसमें वाटरिंग की बात करती हूँ तो वाटरिंग आप इसमें तभी करें जब इसकी मिट्टी आपको ऊपर से एक डेढ़ इंच तक सूखी लगे। इस प्लांट को जो है ज़्यादा पानी भी पसंद नहीं है और ऐसा भी ना हो कि आप इसकी मिट्टी को बिल्कुल ही सुखा दें तो ऐसा भी ना करिए फ्रेंड्स। इस पानी को पा, इस प्लांट को सॉरी जो है पानी बिल्कुल अपना रेगुलर टाइम पे चाहिए, मतलब ना तो मिट्टी इसकी सूखने पाए और ना ही ज़्यादा गीली रहे, तो पानी का आप इसमें बिल्कुल ध्यान रखें। और उसके बाद खाद की बात करती हूँ फ्रेंड्स, तो जैसा कि आपने मिट्टी में बहुत अच्छी खाद मिलाई है तो मिट्टी प्लांट लगाने के आप 20-25 दिन बाद इसको लिक्विड फर्टिलाइज़र देना शुरू कर सकते हैं, तो ताकि जो है आपके प्लांट को बहुत अच्छी सी खुराक चाहिए, क्योंकि खुराक मिलती रहे, क्योंकि सीजनल प्लांट जो होते हैं वो वो उनको ज़्यादा फ्लावरिंग प्रोड्यूस करनी रहती है, तो उसी की वजह से जो है इस इन प्लांट्स को जो है हमें ज़्यादा खाद देनी पड़ती है ताकि इनमें अच्छी अच्छी फ्लावरिंग होती रहे और प्लांट हमारा हेल्दी बना रहे। तो नेक्स्ट जो है फ्रेंड्स, आप इस प्लांट की इसको घना करने के लिए जो है पिंचिंग इसकी हमेशा करते रहें। तो पिंचिंग से क्या होगा, आप जहाँ से इसको पिंच करेंगे वहाँ से नीचे से दो ब्रांचेस निकलेंगी। तो ये देखिए मेरे इस प्लांट के जो है फूल ख़त्म हो गए थे, मैंने इसको सारे पुराने फूल तोड़ दिए, तो देखिए साइड से नई ब्रांचेस निकली है। और एक ये प्लांट मैं आपको दिखाती हूँ फ्रेंड्स, रिपोर्ट करने के टाइम पे इसकी जड़ मुझसे बहुत अलग हो गई थी, मैंने फिर भी इसे लगा दिया था और लगाने के बाद ऊपर से सब कट कर दिया था, जितना भी इसकी ब्रांचेस थी सब सूखी सूखने लगी थी, तो मैंने उसे कट कर दिया था। और उसके बाद अब इसमें ये नई ग्रोथ आ गई है और इसमें कली भी आ गई है, पर ये जब थोड़ी बड़ी होगी तब मैं उसको पिंच कर दूंगी ताकि ये बुशी बनता चला जाए। तो इस तरीके से आप अपने प्लांट को जो है घना कर सकते हैं। तो जब आपका प्लांट जो है घना होगा तभी उसमें ज़्यादा से ज़्यादा ब्रांचेज आएंगी और उसमें ज़्यादा से ज़्यादा फूल आएंगे। और साथ ही साथ जो है आप जो है स्पेंट फ्लावर की डेड हेडिंग भी करते रहिए ताकि जो है इसमें प्लांट में सीड ना बनने पाए और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग होती रहे, मतलब आप पुराने फ्लावर को जो है तोड़ते जाइए। तो अब बात कर लेते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या क्या आती है। तो एक जो प्रॉब्लम इसमें आती है कि इसकी पत्तियाँ काली सी होने लगती हैं। तो मेरे प्लांट में अभी ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है तो मैं ऐसे तो आपको नहीं दिखा पाऊँगी, पर एक प्रॉब्लम जो है वो मैं आपको दिखा दूँगी। तो इसकी पत्तियाँ काली सी होने लगती है और धीरे धीरे जो है आपका प्लांट मरने लगता है। और दूसरी जो प्रॉब्लम आती है कि इसमें जो है इसके ऊपर स्पाइडर माइट जो है अपना जाला बना लेती है, तो आपके पूरे प्लांट पर जाला टाइप से बन जाता है, उससे आपके प्लांट को धूप नहीं मिलती है और प्लांट उस कंडीशन में भी आपका प्लांट मर जाता है। एक जो प्रॉब्लम आती है इसमें आती है लीफ माइनर। ये आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, पत्ती में ये लाइनें आपको दिख रही हैं, तो ये एक मक्खी टाइप से होती है। ये जो है पत्तों के बीच में, ना पीछे की साइड में ना आगे की साइड में, तो पत्तों के बीच में अपने अंडे देती है और वो जो अंदर से उसके जो रहते हैं वो सारे में ऐसे घूमते रहते हैं और धीरे धीरे आपके प्लांट के न्यूट्रिशन जो है इस इन पत्तियों के ज़रिए सक करते रहते हैं और धीरे धीरे आपका प्लांट मर जाता है। तो अगर आपको अपने प्लांट में, मेरे प्लांट में ये पहली पत्ती मुझे ऐसी दिखी है, तो अगर आपको दिखे तो आप जो है उसको तोड़कर जला दीजिए। उसको फ्रेंड्स अपने प्लांट के आसपास बिल्कुल भी ना फेंकिए क्योंकि वो फिर से वापस आ जाती हैं। और एक जो इसमें बहुत बड़ी प्रॉब्लम आती है लीफ कर्ल की, कि इसकी पत्तियाँ अचानक से जो है कर्ल होने लगती है, जिससे आपका प्लांट देखने में बहुत ही गंदा लगता है। तो ये सब प्रॉब्लम जो होती है फ्रेंड्स, ये spider mites, aphids, white flies की वजह से होता है। अब हम इनका सोल्यूशन क्या करें, तो सोल्यूशन इनका यही है फ्रेंड्स, इन के सबसे पहले तो आप अपने पौधों की मिट्टी बहुत अच्छी बनाइए। अगर आपकी मिट्टी अच्छी होगी तो आपका पौधा जो है हेल्दी रहेगा, और पौधा हेल्दी रहेगा तो जल्दी से कोई भी उस पर पेस्ट अटैक नहीं होगा। और दूसरा, आप पानी का ध्यान दें। इस प्लांट में या किसी भी प्लांट में सर्दियों में आप ज़्यादा पानी ना डालें क्योंकि इनकी जड़ों में बहुत जल्दी फंगस लग जाती है। और तीसरा जो मैं हमेशा बताती हूँ, सात से दस दिन में आप नीम ऑयल का स्प्रे करते रहिए, तब आपके प्लांट को कभी भी कोई परेशानी नहीं होगी। लास्ट में सनलाइट की बात कर लेती हूँ फ्रेंड्स। तो ये जो प्लांट है ये फुल सन में रखने का प्लांट है। अगर आप इसको सुबह की केवल तीन चार घंटे की सनलाइट प्रोवाइड करते हैं तो ये प्लांट सर्वाइव अच्छे से नहीं करेगा, इसमें फूल अच्छे से नहीं आएँगे। पहले मैंने अपना प्लांट जो है सीढ़ियों पर रखा हुआ था, पर जो है उसमें ग्रोथ अच्छी नहीं हो रही थी, तो उसके बाद मैंने जो है अपने सभी प्लांट्स को जो है ऊपर टेरेस पे शिफ्ट कर दिया। उसके बाद मेरे प्लांट्स में बहुत अच्छी ग्रोथ होने लगी है। तो गेंदे का जो प्लांट है फ्रेंड्स, इसको आप फुल सन में रखिए। इसको कम से कम छः घंटे की सनलाइट ज़रूर चाहिए अच्छे से ग्रो करने के लिए और अच्छे से फ्लावरिंग प्रोड्यूस करने के लिए। तो इनके अलावा अगर आपके प्लांट में किसी और तरीके की प्रॉब्लम हो रही है तो फ्रेंड्स आप मुझे जो है नीचे कमेंट बॉक्स में आप अपनी प्रॉब्लम शेयर कर सकते हैं और साथ ही अपने प्लांट की पिक्चर भी भेज सकते हैं। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Okay friends, thank you.